अब पिछले वीडियो में आपको बताया था आपके iPhone की स्टोरेज अगर आपको सेव करनी है तो कौन से स्टेप्स आपको फॉलो करने चाहिए। अब वो स्टेप्स तो आपने फॉलो कर दिए, लेकिन यहाँ पे आपको एक और कैटेगरी दिख जाती है system data. अब system data में आपको यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं दिख रहा इस पर्टिकुलर स्टोरेज को रिड्यूस करने के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरे iPhone में 6.46 GB system data use कर रहा है। एंड अगर मेरे 14 प्रो मैक्स की बात करें तो इसने सारी हदें पार कर दी है, that is 47 GB का system data use कर रहा है। तो आइए इस वीडियो में आपको बताता हूं कैसे ये system data आपको रिड्यूस करनी है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन और कुछ नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। अब सबसे पहले तो ये समझ लीजिए कि system data में इंक्लूडेड क्या है। तो system data में इंक्लूडेड होते हैं कैशेज, लॉग्स, आपके जो भी ऑफलाइन ट्रांसलेशन लैंग्वेजेस है, फॉन्ट्स हो गए, डिक्शनरीज हो गए, सीरी वॉइसेस हो गए, तो ये सब मिला के system data आपकी क्रिएट होती है। अब अगर आपको system data को रिड्यूस करना है तो सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है, that is जो भी यहाँ पे बैकग्राउंड ऐप्स दिख रहे हैं आपको, वो आपको किल कर देने। अब यूजुअली मैं आपको ये वाला प्रोसेस फॉलो करने के लिए नहीं कहूँगा अगर आपको कोई स्टोरेज का प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपको स्टोरेज का प्रॉब्लम दिख रहा है या फिर वंस इन अ वाइल आप ये प्रोसेस फॉलो कर सकते हो। तो जैसे आप उन बैकग्राउंड ऐप्स को क्लोज करोगे तो अगर कोई भी एरर होगा या फिर कोई ऐसा ऐप जो हैंग हो रहा है या फिर ज़्यादा स्टोरेज यूज़ कर रहा है या फिर ज़्यादा cache memory use कर रहा है, तो वो सब प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सकता है। अब ये तो हो गया एक बेसिक स्टेप। सेकेंड प्रोसेस के लिए हम आएंगे सेटिंग्स के अंदर, जनरल के अंदर। यहाँ पे हम आएंगे डिक्शनरी में। अब यहाँ पे अगर ऐसी कोई भी डिक्शनरी जो टिक मार्क है एंड आप यूज नहीं कर रहे हो, फॉर एग्जांपल अरेबिक हो गए, तो अगर आप वो यूज नहीं कर रहे हो तो आप उसको अनटिक कर दीजिए। नेक्स्ट स्टेप के लिए हम सेटिंग्स के अंदर आएंगे एक्सेसिबिलिटी में। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा स्पोकन कंटेंट एंड यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिल जाता है वॉइसेस का। अब अगर आप ट्रांसलेट ऐप यूज कर रहे हो तो डिक्शनरी से आपको डिलीट नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर आपको system data को फ्री अप करना है तो फिर आप ये वाला स्टेप फॉलो कर सकते हो। अब यहाँ पे जैसे अरेबिक में आते हैं एंड यहाँ पे ये वाला जो वॉइस है मेरे को जरूरत नहीं है, तो उसके लिए मैं ये कर सकता हूँ, इसको लेफ्ट से ड्रैग करूंगा एंड इसको यहाँ से आके मैं डिलीट कर सकता हूँ। अब नेक्स्ट स्टेप के लिए सेटिंग्स के अंदर हम आएंगे सफारी में एंड सफारी में आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा clear history and website data. इसके ऊपर आप जैसे टैप करोगे and again clear history and data पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। आपको क्लिक करना है क्लोज टैब्स पे एंड जैसे आप ये करोगे तो आपकी पूरी हिस्ट्री सफारी से डिलीट हो जाएगी। अच्छा, सफारी यूज नहीं करते हो, क्रोम यूज करते हो, तो चलो वहां भी चलते हैं। तो क्रोम पे आने के बाद आपको क्लिक करना है ट्रिपल डॉट पे। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा clear browsing data and again आपको क्लियर ब्राउजिंग डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा।
एक और बार आप जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे तो पूरी ब्राउजिंग डेटा यहाँ से क्लियर हो चुकी है। अब अब नेक्स्ट स्टेप के लिए हम आएंगे सेटिंग्स में। सेटिंग्स में हम आएंगे जनरल में एंड जैसे कि मैंने आपको बताया System Data में फॉन्ट्स भी इंक्लूडेड होते हैं। तो जैसे आप फॉन्ट्स पे क्लिक करोगे, अगर यहाँ पे कोई भी फॉन्ट्स दिख रहे हैं आपको तो वो फॉन्ट्स अगर आप यूज़ नहीं कर रहे हो तो यहाँ पे आके आप उनको डिलीट कर सकते हो। नेक्स्ट स्टेप के लिए हम आएंगे मेल में एंड मेल में आने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करना है इस पर्टिकुलर फिल्टर पे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे टैप करना है फिल्टर्ड बाय पे एंड इसके ऊपर जैसे टैप करोगे आपको यहाँ पे ओनली मेल विद अटैचमेंट्स पे क्लिक करना है एंड अनरेड को अनटिक कर देना है। नेक्स्ट आप जैसे डन करोगे तो यहाँ पे आपको वो सारे ईमेल्स दिख जाएंगे जिसके अंदर कोई अटैचमेंट्स है। अब मेरे मेल में कोई भी अटैचमेंट्स वाला ईमेल नहीं है इसलिए यहाँ पे नहीं दिख रहा है, लेकिन आपके केस में अगर ऐसे कोई अटैचमेंट वाला मेल है तो उन सब मेल्स को आप डिलीट कर सकते हो, क्योंकि उस मेल में जो अटैचमेंट्स है वो अटैचमेंट आपकी System Data यूज करती है। चलिए तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो अगेन सेटिंग्स में हम आएंगे सीरी एंड सर्च में एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सीरी एंड डिक्टेशन हिस्ट्री। इस पे क्लिक करने के बाद अगर आपको आपके System Data को रिड्यूस करना है तो फिर आपको delete Siri and dictation history को यहाँ से आके डिलीट कर लेना चाहिए। नेक्स्ट स्टेप के लिए हम आएंगे प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में एंड यहाँ पे हम क्लिक करेंगे लोकेशन सर्विसेज। उसके बाद ऑल द वे नीचे आप आओगे, यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा सिस्टम सर्विसेज। अगेन आपको ऑल द वे नीचे आना है एंड थोड़ा सा ऊपर जैसे आप ड्रैग करोगे आपको मिल जाएगा सिग्निफिकेंट लोकेशंस। अब यहाँ पे आप दो चीजें कर सकते हो, एक आप सिग्निफिकेंट लोकेशंस को ऑफ कर सकते हो एंड दूसरा यहाँ पे आपको क्लियर हिस्ट्री का ऑप्शन मिल जाता है। तो इस पे क्लिक करके आप जितने भी लोकेशंस पास में सेव हुए थे उन सबको यहाँ से आके डिलीट कर सकते हो। अब ये वाला सिग्निफिकेंट लोकेशन आपको ऑन रखना है या फिर ऑफ रखना है, ये डिफरेंस अगर आपको समझना है तो मेरा पुराना वाला वीडियो देख सकते हो, लिंक आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब ये सब प्रोसेस फॉलो करने के बाद आपकी System Data काफी कम हो जाएगी। लेकिन अगर आपको एक और चीज करनी है, दैट इज आपके iPhone को आप फोर्स रीस्टार्ट भी कर सकते हो। अब अगर आपको नहीं पता कैसे आपको फोर्स रीस्टार्ट करना है तो तुम्हारा भाई है ना बताने के लिए। तो इसके लिए आपको वॉल्यूम बटन अप क्लिक करना है, फिर डाउन क्लिक करना है एंड उसके बाद पावर बटन को प्रेस करके रखना है। एंड नेक्स्ट आप जैसे इसको पावर ऑफ करोगे तो आपका iPhone फोर्स रीस्टार्ट हो जाएगा। तो ये सब स्टेप्स को फॉलो करिए एंड आपके iPhone का System Data रिड्यूस कर दीजिए। लेकिन उसके पहले वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे पहली बार आप सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहो ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।